हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू हेल्थ डीटूटी को कब्स की प्रॉब्लम हो जाती है पेट साफ ना होने के करण सारा दिन भारी भारी लगता है किसी काम में मनी नहीं लगता बहुत ही आलस लगता है अनकमफरडेवल फील होता है एक अजीब तरह से इरिटेशन लगती है कब्स होने से आतों की गदी धीमी पड़ जाती है इससे शरीर में मौझूद विशाक्त कंड निकल जाते हैं गुन गुने पानी में नीबू के रस पीने से कब्स में काफी आराम मिलता है आप चाहें तो लेमन टी भी पी सकते हैं पुदीना और अद्रक दोनों की चाय बनाकर पीने से कब्स की समस्या दूर हो जाती है रात क 3 ग्राम आलू बुखारा अगर खाएंगे बारी मातर में फाइबर मौझूद होता है जिससे कब्स को दूर करने में काफी मदद मिल कब्स को दूर करने के लिए आपको सुबा उटकर गुनगुना पानी बैठ कर सिपशिप करके पीना चाहिए खाने में अच्छी डाइट लें फाइबर युक्त फूड लें इससे आपको कब्स में काफी रहात मिलेगी अच्छी और परियाद मीर लें कम से कम आठ घंटे तक सोएं चीनी और मैदे का यूज बिल्कुल ना करें जंक फूड का सेवन बिल्कुल ना करें एक्सरसाइज और योगा जरूर करें कब्स को बने हुए पाउडर का एक चमच इस पानी के साथ लें इससे आपके कब्स की समस्या दूर हो जाएगी इस नुस्के से पेट की बाकी समस्याएं भी धीरे धीरे करके दूर हो जाएगी इसके अलावा आप जंक फूड का सेवन बिल्कुल ना करें एक्सरसाइज योगा करें सुबा उटकर गुनगुना पानी पीएं फाइबर फूड खाएं अच्छी नींद ले परियाप नींद ले इन सारे उपायों को करने से आपको कब्स में आराम मिलेगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करें ऐसे ही हेल्थ वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें